ऑलराइट मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं हारिस सुल्तान और पहले आपको इस तरह की बहुत दफ़ा वीडियोस दिखा चुके हैं जहां पे आपको ये दिखाते हैं कि हमारे जो मोमिनीन्स मोमिनीन भाई हजरात हैं वो वेस्टर्न कंट्रीज़ में जाके शो ऑफ फोर्स दिखाते हैं, सड़कें बंद करते हैं, नमाजें पढ़ते हैं। According to their own words ये एक प्रोवोकेटिव स्टेप है, ये प्रोवोकेशन है। जैसा कि आपने पिछली वीडियो में देखा कि जब कोई और जब हिंदू जय श्री राम के नारे लगाते हैं तो ये उसको प्रोवोकेशन बोलते हैं। तो फिर उसी लॉजिक के हिसाब से जब ये नमाजें पढ़ते हैं, सड़कें बंद करते हैं, अजानें देते हैं लाउड स्पीकरों के ऊपर और अल्लाह अकबर के नारे लगाते हैं, तो ये प्रोवोकेशन कैसे ना हो गई? इनका सर पैर मिलता ही नहीं आपस में। तो चलें, ये भी एक उनकी हरकत है और इस तरह की बहुत सारे वीडियोस आपको हम दिखा चुके हैं कि ये काम होता रहता है और इनको कोई शर्म नहीं आती। तभी इस वक्त पूरी दुनिया में, स्पेशली यूरोप में, आपको मैं बता नहीं सकता कि कितनी तेज़ी से इनके ख़िलाफ़ एक सोच पैदा हो रही है, जिसके ऊपर ये फिर विक्टिम कार्ड खेलते हैं, इस्लामोफोबिया वगैरह का रोना मारते हैं, अपने गिरबान में कभी नहीं झांक कर देखते। तो इसके ऊपर बात करते हैं, लेकिन आगे जाने से पहले इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और नीचे कमेंट्स में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर करें। तो चलें चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। तो पूरी दुनिया में इनकी जो हरकतें हैं, हथकंडे हैं, ओछागिरी, एक तो क्राइम में भी सबसे आगे, ये बड़ी दफ़ा आपको स्टेटिस्टिक्स दिखा चुका हूँ, और ये सिर्फ ब्रिटेन का ही नहीं, ब्रिटेन में देख लें ओवरली रिप्रेजेंटेड है, हिंदू देखें अंडरली रिप्रेजेंटेड है। जब अनस्किल्ड वर्क की बात आती है उसमें भी ओवरली रिप्रेजेंटेड है, पैसे कमाने की दौड़ आती है उसके अंदर भी अंडर रिप्रेजेंटेड है, जेलों में ओवर रिप्रेजेंटेड है, हर काम में, हर काम में पीछे हैं, हर बुरे काम में आगे हैं। तो फोकस इनका किन चीज़ों पे है? फोकस इनका इन चीज़ों पे है। नमाजें पढ़ ली, दाढ़ियाँ उगा ली, इंटिमिडेट, अल्लाह अकबर के नारे लगा दिए, सरतन से जुदा के नारे लगा दिए। चलो कोई पाकिस्तान इंडिया में कोई पेंडा हो जिसे दुनिया ना देखी हो, जाहिल हो, वो ही हरकतें करे तो चलें आप कह सकते हैं चलो यार गुर्बत है, जहालत है। बाहर के मुल्कों में भी आके नहीं सुधरते। सीरियसली मैं ये समझता था कि हाँ, क्योंकि मैं 2003 में बाहर आया था तो उस वक्त इतना इन्फ्लुएंस इनका नहीं था, तब इमिग्रेंट्स से कंट्रोल्ड माइग्रेशन थी और एक तो इलीगल माइग्रेशन था, और ये जो दूसरी तीसरी जनरेशन के जो मुसलमान बच्चे थे वो अभी बड़े नहीं हुए थे, अभी वो ताकत में नहीं आया था। अभी उधर भी फर्स्ट या तो फर्स्ट जनरेशन थी या फिर उधर सेकंड जनरेशन थी। सेकंड जनरेशन भी थोड़ी मैलो थी। फर्स्ट जनरेशन जहाँ पे भी जाते थोड़े डरे होते हैं, घबराए होते हैं, क्योंकि हम लोगों को होता है कि यार मॉडल सिटीजन बनना है, पुराने मुल्क छोड़ के आए हैं। बहुत सारे आपको इंडियंस नजर आते हैं बाहर के मुल्कों में, कोई कोई फटा नहीं होता, चाइनीज वगैरह वो लॉ अबाइडिंग होते हैं। हाँ, सेकंड जनरेशन हमेशा सारा, क्योंकि उनको कल्चर भी वही हो जाता है, उनके उन्होंने थोड़ी सी रेसिज्म भी फेस की होती है, तो उनका ट्राइबलिज्म जो है थोड़ा सा फर्क हो जाता है। स्कूल में जाते हैं, मोस्ट बुलिंग होती है स्कूल में, कलर, स्किन कलर वगैरह की वजह से, तो उसका थोड़ा चांस होता है, लेकिन ये बहाना नहीं है। तो उस वक्त इतना बुरा हाल नहीं था, लेकिन जितना अब बुरा हाल है। तो दो तरह के, एक तो जो चिल्ड्रन ऑफ माइग्रेंट्स हैं उनकी गंदी हरकतें हैं, और दूसरा जो इलीगल माइग्रेशन हुई है 2011 के बाद, इन्होंने पूरे यूरोप में इतना गंद मचा दिया, मैं आपको बता नहीं सकता, बहुत गंद है। तो एक तो वो हरकतें करते हैं हलाल तरीके से, मस्जिदें जगह जगह बनाई हुई हैं, ठीक है आप कर लें, आपने ख़रीदा अपने पैसों से ख़रीदा करें, ओके, हम नहीं रोक सकते आपको। लेकिन सड़कें बंद करना, नारे लगाना, ये जुलूस निकालना, according to their own logic provocation है, क्योंकि हिंदू का जय श्री राम का नारा लगाता तो फिर वो प्रोवोकेशन हो जाती है। तो इस तरह की अब देखें कि ये वीडियो आई, एक वीडियो है और इस तरह के बहुत सारे वीडियोस हैं। इसको रेडियो जिनोवा एक Twitter का हैंडल है, इसको जरूर फॉलो कीजिएगा, उसने इसको पब्लिश किया। देखें एक मिलियन के करीब व्यूज हो गए और बहुत सारे लोगों में यूरोप में इस इन लोगों के खिलाफ अब नफरत में इजाफा हो रहा है। उसकी भी मैं एक और दलील भी आपको दूंगा, लेकिन ज़रा सोचिए इनको देख के प्रोवोकेशन जो ये करते हैं, इस तरह की फजूल चवलें करते हैं, वक्त वो आ जाना है कि कोई खर दिमाग होगा, फिर उन्होंने इनके ऊपर गाड़ियां चढ़ानी शुरू कर देनी है। सारी बात है, तंग करते हैं। और हमने देखा है जो स्टॉप ऑयल के जो प्रोटेस्टर्स हैं वो भी इसी तरह, वो तो चलो गोरे हैं, वो वो भी वो वोक लेफ्ट के फार लेफ्ट के पागल हैं, वो सड़कों के ऊपर लेट जाते हैं। तो हमने वीडियोज ऐसी भी देखी, लोगों ने उनके ऊपर गाड़ियां चढ़ा दी। लोग सुबह को काम पे जा रहे होते हैं, तंग आए होते हैं, अपने टाइम पे जाना होता है, तो बीच में कोई अपनी उंगली लेके खड़ा हुआ था और ये इस तरह की शोबदेबाजियां होती हैं, तो इनकी धुलाई होना शुरू हो जानी, इनको फिर मारना शुरू कर देना लोगों ने, और ये बढ़ता जाएगा। फिर आपके पाकिस्तानी चैनलों पे और ये इन पे आएगा जी देखें जी कितना जी इस्लामोफोबिया फैल गया, देखें जी बड़ी लुट पड़ गई, फैंटियां इनको पड़ने लग जानी है, फिर और फड्डे होंगे। लेकिन अपने गिरबान में झांक के अपने करतूत इन्होंने ठीक नहीं करने, अपने आप को सही नहीं करना, हर चीज दूसरे के ऊपर डाल देनी है। कोई ये मुसलमानों का काम है कि इस तरह के लोगों की इसकी छितर पे लगना, लेकिन ये क्या करते हैं जी, ये इनके क्रिकेटर जो है वो भी इसी तरह चीज को ड्रामेबाजी कर रहे होते हैं। ये ये कल्चर इन्होंने बनाया हुआ है कि हाँ जी हमने शोखी मार दी है किसी तरह बड़े मजहब की। एक तो फिर मुझे कहना पड़ता है, हर ये देखो साफ सुथरी सड़क है, उसके ऊपर आके गंद बैठ गया, इसको क्या जरूरत है, ये क्या है, ये नहीं क्यों ये हिंदू क्यों नहीं हमें नजर आता उधर कोई बुत रख के जाओ जय श्री राम करने लग जाए, क्यों नहीं करते वो? चाइनीज हमें क्यों नहीं नजर आते वो बुद्धिस्ट का स्टैच्यू बना के और उधर लोगों को तंग करे, क्यों क्यों नहीं नजर आता? क्रिश्चियन जीसस का पुतला रख के क्यों नहीं करते? उनको क्यों ये कीड़ा नहीं है? ये मुसलमानों की जब बात करते हैं ना, बड़े नीचे कभी कभार जब शर्मिंदा होते हैं जो लिपस्टिक मोमिनीन है, वो कहते हैं नहीं यार ये तो असल इस्लाम नहीं, ये तो शोखा है। वो आपको याद होगा वो न्यूयॉर्क में टैक्सी के ऊपर वहां पर छत के ऊपर बैठ के नमाज पढ़ा रहा हूँ, ओके, वो कहते हैं कि नहीं जी वहां पे बेचारे मजदूरियां कर रहे होते हैं, टाइम नहीं मिलता, कोई आपको जगह नहीं मिलती। वो आपका मोहम्मद रिजवान जो है उसने तस्वीर वायरल की थी फुटपाथ के ऊपर, वहां पर नमाज पढ़ रहा है मैनहट्टन में, हालांकि गाड़ी से निकल के पास ही लोगों ने बताया कि मस्जिद है वहां पे भी जा सकता था। शोखेबाजी, शोखियां मारनी होती है, शो ये कीड़ा है सिर्फ मोमनों में ही क्यों है? क्योंकि भाई ना इन्होंने कोई टैंक बनाना है, ना इन्होंने सुई ईजाद करनी है, ना इन्होंने कोई मोबाइल फोन है, कोई टेक्नोलॉजी ईजाद करनी है, इन्होंने दाढ़ियां उगानी है और ये लगेंगे बताना हाँ जी, हमारा मजा बड़ा अच्छा है, हमारा मजा बड़ा। ओ भाई रुको जरा इधर आओ, एक बात बतानी है। क्या बात बतानी है जी? मेरा मजा बड़ा अच्छा है, ये देखो मैं नमाज पढ़ा रहा था। वो तुम्हें क्या कीड़ा काटता है, ये क्या पागलपन है तुम्हारे अंदर जो अपने तक कंटेन रह ही नहीं सकता। अब इंडिया में फटे हो रहे हैं। अभी कल एक वीडियो मैंने आपको डाली थी कि कार्डिफ के शहर जो वेल्स में है वहाँ पे जय श्री राम के नारे लगाए, तो फाइव पिलर्स जो उनकी मुसलमानों की ब्रिटेन में बहुत बड़ी एक पब्लिकेशन है, उन्होंने कहा जी देखो जी प्रवोक कर रहे हैं हमें, देखो, पता देखें हम हम अल्लाह अकबर के नारे लगा, हमें इजाज़त होनी चाहिए उनके नहीं। याद होगा आपको पिछले साल लेस्टर में, इंग्लैंड का शहर है, वहाँ पर हिंदू और मुसलमानों का फटा हुआ, वही हमेशा की तरह कि जी इन्होंने ये किया उन्होंने वो किया। हालांकि वो भी अब वहाँ पर भी हिंदू भी वो भी उठ खड़े होने लगे, और अभी भी ये जो हिंदूज हैं बड़े मैलोड हैं, ये मोस्टली ये वाले पढ़े लिखे हिंदू हैं, क्योंकि वहाँ पे भी वो उस तरह की इंडिया में अपहीवल नहीं है कि लोग अपना इंडिया छोड़ के चले जाएं, यानी मजदूर तबका नहीं जाता यूरोप में इंडिया का, पर ये पढ़े लिखे लोग हैं। तो लेकिन एक वेव आई हुई इंडिया में भी अपने कल्चर पे प्राइड लेना, और आई I think गोरा तो हथियार डाल बैठा, मैं तो इसलिए कहता हूँ कि ये जब जब ये अजानों में लाउड स्पीकर लगाने शुरू कर दें आपके गोरे नेबरहुड नेबरहुड्स में, तो हिंदुओं को भाई हमें तो, तो हिंदुओं के पास ही जाना पड़ेगा, क्योंकि हमें पता है एथियस्ट ने भी, वो भी गोरे एथियस्ट वो भी शरीफ से होते हैं, वो भी कहेंगे वेरी गुड ओके, वो उनके आगे डिस्को जाके वो नहीं चलाएंगे, गोरे चर्चों में जाते नहीं, वो भी नहीं करेंगे। एक हिंदू कम्युनिटी बची है जो इनको जो इनके साथ कहेगी अच्छा चलो तो आप भजन लाउड स्पीकरों के रुख करके इनकी तरफ ना ओम जय जगदीश हरे करना शुरू हो जाए, एक मिनट में सीधे हो जाएंगे। और उसी तरह का काम ये अब लेस्टर में जहां पे फटा हुआ था पिछले साल, वहां पर जय श्री राम के नारे लगे, फिर से हिंदू बाहर निकला, फिर से उन्होंने इनको पेला। और ये देखें उसी तरह का उन्होंने निकाला एक प्रोसेशन कहें या जो मर्जी कहें, they are celebrating जो राम मंदिर की जो कंस्ट्रक्शन हुई है, जो इनॉग्रेशन हुई है मोदी जी ने, तो उसको सेलिब्रेट करने वो निकले तो मोमिन फिर पागल हो गए। ये पूरी दुनिया में अल्लाह अकबर के नारे लगा सकते हैं, ये अपने जो अशूरा के जो शिया वगैरह, ये देखें क्या क्या करते हैं, ये सारी चीज़ें कर सकते हैं, लेकिन कोई और नहीं कर सकता अपने मजहब के ऊपर बात, वो इनके लिए प्रोवोकेशन है। तो मोस्टली मैंने ये मेरा ख्याल एक साल पहले ये कहा था जब ये लेस्टर का वाकया हुआ था कि ये अब मजीद बढ़ेगा। मुसलमानों की बदमाशी तब तक चलती है जब तक अगला इनको जवाब नहीं देता। गोरे मेल, मैलो हो चुके हैं, ढीले डाले हो चुके हैं, यार कोई बात नहीं, गोरे लड़, लड़ाइयाँ लड़ाइयाँ नहीं करते। आपको लाने पड़ेंगे वो लोग जो अपनी आइडेंटिटी को ज़्यादा सीरियसली लेते हैं, अपने ट्राइबलिज्म को डिफेंड करना ज़्यादा ज़्यादा समझते हैं, उनके क्लैशेज होंगे इनके साथ। अभी तो जो स्याह फाम लोग हैं, अगर जो स्याह फाम, क्योंकि वो सब सहारन, क्योंकि वो सदर्न पार्ट ऑफ अफ्रीका से आते हैं, वो वो ज़्यादा क्रिश्चियन, अभी वो नहीं इधर आए, अगर वो इधर आ गए उन्होंने इनकी बड़ी धुलाई करनी है। ऊपर से आते हैं, नॉर्थ अफ्रीका से आते हैं जो मुसलमान ही हैं मोस्टली, इसलिए वो तो फिर इनके साथ मिल जाएंगे। लेकिन ये जो हिंदू मुस्लिम क्लैशेज जो हैं ये बढ़ेंगे, इंग्लैंड में भी होंगे। मैं कुछ इसी पोस्ट के नीचे मैं पढ़ रहा था, मोस्टली गोरे जो थे वो हिंदुओं को सपोर्ट कर रहे थे क्योंकि मोमिनों से सारे तंग आए। वो ये हिपोक्रेसी है, अपने तुम्हें नजर नहीं आ रहे और उनकी दफा तुम चीखें मारने लगे। कुछ गोरों ने यह भी लिखा हुआ था कि अपने हिंदू मुस्लिम फटे जो हमारे मुल्कों से ले जाओ, हमारे मुल्क में <laughs> गंद ना डालो। मोस्टली जैसे मैंने आपको बताया कि जो स्याह फाम, जो व्हाइट सुप्रीमेसिस्ट गोरे भी हैं, वो भी थकड़ है बिल्कुल, वो भी फारिग हो चुके हैं, उनका डंग निकाल दिया उन लोगों ने। तो गोरा ओवर सिविलाइज्ड हो चुका है और वो लड़ता नहीं अपने हकूक के लिए या अपनी आइडेंटिटी को डिफेंड करने के लिए। तो उसका नतीजा यही निकलेगा कि यह अब एक एग्रेसिव क्लास निकल रही है हिंदुइज्म से, जो हिंदूज अपनी आइडेंटिटी के ऊपर बात करेंगे। अगेन वो सेलिब्रेट कर रहे हैं भाई, आपको क्या, according to their logic if you are doing it who cares, just suck it up. लेकिन नहीं, अल्लाह अकबर का नारा लग सकता है, जय श्री राम का नहीं लग सकता। तो ये, ये फटा जो है आगे आगे देखिए मजीद बढ़ता रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और नीचे कमेंट्स में अपने ख्यालात का इजहार ज़रूर करें। अब तक के लिए इतना, अगली वीडियो तक सैंस हाफिज़। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो मेरे चैनल के मेंबर बनिए, Patron बनिए, या फिर आप मुझे बाय मी या कॉफ़ी में भी सपोर्ट कर सकते हैं।